Hi Friends, देखिए इसे बनाने के लिए मैंने पाँच नंबर का क्रोशिया हुक लिया है और देखिए ये थोड़ा सा मोटा वूल है। सबसे पहले हमें इसमें चैन बनाना है, तो पहले हम नॉट लगाएंगे। अब इसमें हम ऐसे एक दो तीन चार इस तरह से चालीस चैन बनाएंगे। इसमें हमें फोर के मल्टीपल में चैन बनाना है, तो चालीस चैन हमें इसमें बना लेना है। देखिए मैंने इसमें चालीस चैन बना लिया है। अब इसमें हमें डिज़ाइन बनाना है। देखिए यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन छोड़ के चौथी चैन में हमें डबल क्रोशिया का तीन फंदा बनाना है। इसी चैन में हम बनाएंगे पहले ऐसे ये एक फंदा, फिर यहीं पे क्रोशिया करके दो तीन। देखिए इस तरह से ये दिख रहा है। अब फिर से हम यहाँ पे तीन चैन छोड़ेंगे, एक दो तीन, तीन चैन छोड़ के चौथी चैन में हमें सिंगल क्रोशिया का फंदा बनाना है ऐसे। अब जैसे हमने यहाँ पे बनाया है तो उसी तरह से हमें यहाँ पे बनाना है। ये जो चैन यहाँ पे दिख रहा है तो ये तीन चैन यहाँ पे है, तो देखिए एक दो तीन, तीन चैन हम बनाएंगे। फिर उसके बाद इसी चैन में हम तीन फंदा बनाएंगे ऐसे डबल क्रोशिया का। एक फंदा, दो, तीन, तीन फंदा हो गया। जैसे हमने यहाँ पे बनाया था उसी तरह से हमने यहाँ पे बना लिया है। अब इसी डिज़ाइन को हम रिपीट करेंगे। एक दो तीन, तीन चैन छोड़ के चौथी चैन में सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन चैन बनाना है। अब इसी में हमें तीन फंदा बनाना है। तो इसी तरह से हमारी पूरी लाइन जाएगी। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, यहाँ से यहाँ तक हमने बना लिया है। अब यहाँ पे हमें दूसरे कलर का धागा ज्वाइन करना है। तो पहले हम ऐसे इसमें नॉट लगा लेंगे। अब इसमें हम ज्वाइन कर देंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः चैन बनाना है। अब इसे पलट के यहाँ पे जो हमने ये चैन बनाया है ये वाला, हमें यहाँ पे क्रोशिया करना है और इसमें हम ऐसे सिंगल क्रोशिया का फंदा बनाएंगे। एक, दो, तीन। हमें यहाँ पे सिर्फ स्टार्टिंग में छः चैन बनाना है, बाकी हम यहाँ पे तीन तीन चैन बनाते जाएंगे और यहाँ पे ऐसे सिंगल क्रोशिया का फंदा बनाते जाएंगे। ऐसे एक, दो, तीन चैन। अब यहाँ पे इसे ज्वाइन कर देंगे, सिंगल क्रोशिया का फंदा बना देंगे। तो इस तरह से हमारी ये पूरी लाइन जाएगी। देखिए मेरी ये लाइन हो गई है, यहाँ से यहाँ तक मैंने बना लिया है। अब इसे हम पलट लेंगे और जिस तरह से हमने ये वाली लाइन बनाई है इसी लाइन को हमें यहाँ पे रिपीट करना है। तो पहले हम एक, दो, तीन चैन बनाएंगे। अब हम यहीं पे क्रोशिया करके इसमें तीन फंदा बनाएंगे, ऐसे डबल क्रोशिया का। एक, दो, तीन। अब हमें यहाँ पे क्रोशिया करना है और ऐसे सिंगल क्रोशिया का फंदा बना देना है। ऐसे एक, दो, तीन चैन, यहाँ पे क्रोशिया करके तीन फंदा, एक, दो, तीन। अब यहाँ पे ऐसे सिंगल क्रोशिया, एक, दो, तीन, इसमें डबल क्रोशिया का तीन फंदा। देखिए ये डिज़ाइन इस तरह से दिख रही है। तो फ्रेंड्स जैसे हमने ये वाला पैटर्न बनाया है, अब इसी पैटर्न को हम यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं। ये सिर्फ दो लाइनों की डिज़ाइन है, एक लाइन में हमें ये बनाना है और एक लाइन में हमें ये डिज़ाइन बनाना है। तो ये डिज़ाइन देखिए इस तरह से ऐसे दिखेगी। देखिए ऐसे हम जब इसी दो लाइनों को ऐसे रिपीट करते जाएंगे तो ये इस तरह से ऐसे बन जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए Mere Channel को Subscribe kren. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.